सीबीआई की इंक्वायरी शुरू हुई, उस पोस्ट पोल वायलेंस में हमारे क्षेत्र में सबसे ज़्यादा, सबसे अधिक लोगों को झेलना पड़ा। और उसी अत्याचार के तहत अपने ऊपर तो अत्याचार हुआ, उसको मैं किसी भी तरह से झेल रहा था, लेकिन कार्यकर्ता
लोकसभा चुनाव से पहले पश्चिम बंगाल में तृणमूल सरकार को दोहरा बड़ा झटका लगा है। जी हाँ, बागी नेता Arjun Singh और सांसद Dibyendu Adhikari ने BJP का दामन थाम लिया है। मगर सवाल यह है कि जो कि लोकसभा चुनाव एकदम नजदीक है, ऐसे में तृणमूल कांग्रेस का आखिर दामन Arjun Singh और Dibyendu Adhikari ने क्यों छोड़ा? तो चलिए आपको बताते हैं। पहले बात करेंगे Arjun Singh की। Arjun Singh जो कि बैरकपुर से मौजूदा सांसद है, 2019 के लोकसभा चुनाव में उन्होंने बैरकपुर से ही BJP के टिकट पर जीत दर्ज की थी, मगर 2024 के लोकसभा चुनाव में तृणमूल ने उन्हें टिकट नहीं दिया, जिसके बाद Arjun Singh पार्टी के खिलाफ बागी तेवर अख्तियार करने लगे। उनकी जगह राज्य सरकार के मंत्री पार्थो भौमिक को जब टिकट दिया गया तो उन्होंने कहा, तृणमूल कांग्रेस ने बैरकपुर से मुझे सांसद का टिकट देने का वादा किया था, पार्टी ने वादा खिलाफी की है। इसके अलावा स्थानीय विधायकों से मेरे खिलाफ बयानबाजी करवाई जाती है। मैं अपमानित महसूस करता हूं, इसलिए BJP में वापस लौट रहा हूं। अब सवाल खड़ा होता है कि आखिर Dibyendu Adhikari ने टीएमसी का दामन क्यों छोड़ा? तो आपको बता दें, जो कि Dibyendu Adhikari बंगाल भाजपा के दिग्गज नेता व विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष शुभेंदु अधिकारी के भाई हैं। Dibyendu Adhikari पश्चिम बंगाल की तमलुक लोकसभा सीट से तृणमूल कांग्रेस के सांसद हैं। ये क्षेत्र हमेशा से अधिकारी परिवार का गढ़ माना जाता रहा है। हालाँकि इस बार ममता बनर्जी ने दिव्येंदु की जगह देवांशु भट्टाचार्य को तमलुक से तृणमूल उम्मीदवार बनाया है। इसी के बाद दिव्येंदु ने तृणमूल छोड़ने का फैसला लिया। बहरहाल देखने वाली बात यह होगी, जब लोकसभा चुनाव सर पर है, ऐसे में इतने बड़े दिग्गज नेता, जी हां, Dibyendu Adhikari और Arjun Singh ने जब टीएमसी का दामन छोड़ लिया है और BJP में शामिल हो गए हैं, तो इसका क्या कुछ बुरा असर टीएमसी पर पड़ता है, या फिर टीएमसी जैसे कि हमेशा से कहती है कि वे अकेले ही काफी है, तो क्या इस बार भी टीएमसी उसी विश्वास के साथ चुनावी मैदान में उतरेगी? खैर, ये तो देखने वाली बात होगी। ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं बीच में उन्नीस में जब सांसद हुआ था, उसके बाद 21 साल में 2021 में जिस तरह से पोस्ट पोल वायलेंस के बाद पूरे बंगाल में जिस तरह से अत्याचार, जुल्म, गुंडागर्दी, राहजनी, हजारों कार्यकर्ताओं की नौकरी जिस तरह से चली गई, 50 से ऊपर लोगों की हत्या हुई, सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, वहां सीबीआई की इंक्वायरी शुरू हुई। उस पोस्ट पोल वायलेंस में हमारे क्षेत्र में सबसे ज्यादा, सबसे अधिक लोगों को झेलना पड़ा और उसी अत्याचार के तहत अपने ऊपर तो अत्याचार हुआ, उसको मैं किसी भी तरह से झेल रहा था, लेकिन कार्यकर्ताओं को बचाने के लिए कुछ दिन तक मुझे थोड़े से समय के लिए पार्टी से थोड़ी दूरी बनानी पड़ी। कार्यकर्ता जिस तरह से मारे जा रहे थे, हत्या हुई थी और बहुत मुश्किल से उनके लिए रोजी रोटी की व्यवस्था हमारी पार्टी भी कर रही थी और थो, थोड़े बहुत सामर्थ्य में मैं भी कोशिश कर रहा था। लेकिन मैंने ये देखा कि सरकारी तृणमूल पार्टी जो पश्चिम बंगाल की है, जो तृणमूल की सरकार जो वहां है, उसको कोई मतलब नहीं है। वो सिर्फ और सिर्फ पुलिस और गुंडों के बल पर अत्याचार करके शासन में बना रहना, बने रहना चाहती है। और उसका ताजा नमूना हम लोगों ने संदेश खाली में देखा। आपको मैं बताऊं, एक संदेश खाली नहीं, पूरा बॉर्डर इलाका से लेकर पूरे बंगाल का हर विधानसभा कहीं ना कहीं संदेश खाली की तरह वहां के लोग जी रहे हैं। माताएं बहनों के ऊपर अत्याचार हो रहा है, आप प्रतिवाद नहीं कर सकते हैं, आप किसी को बोल नहीं सकते हैं, आपकी एफआईआर नहीं लिखी जाएगी, आपका कोई कंप्लेन नहीं लिखा जाएगा। इस तरह का अत्याचार शायद ही दुनिया में, भारतवर्ष में तो छोड़ दीजिए, दुनिया में कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा। और।